Hello and welcome to Competology Academy. और आज हम लोग डिस्कस करेंगे havana syndrome के बारे में। तो ये फिर से न्यूज़ में है, time and again Havana syndrome एक मैटर ऑफ कंसर्न बना हुआ है यूनाइटेड स्टेट्स के लिए। और अभी फिर से इसके न्यूज़ में आने के पीछे के कारण जो है वो है वियतनाम में हनोई में फिर से इसका प्रकट होना। तो havana syndrome है क्या, कैसे उसके कारण डिफरेंट डिप्लोमेट्स को प्रॉब्लम हो रहे हैं यूनाइटेड स्टेट्स के, और क्यों यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट kamala harris जो कि इंडियन ओरिजिन की हैं उनका जो ट्रिप था उसे डिले करना पड़ गया। वो अभी ट्रिप पे हैं एशियन कंट्रीज की, ताकि वो अपने पक्ष में, यूनाइटेड स्टेट्स के पक्ष में सपोर्ट जुटा सकें जो उन लोगों ने अफगानिस्तान से पुल आउट करने का अपना निर्णय लिया है उसके बारे में कि वो सही है और सबके भले के लिए है, ये चीज़ों के लिए कन्विंस कर सकें बाकी की कंट्रीज को। तो यहाँ पर देखिए, अभी इसके न्यूज़ में आने के पीछे का कारण यही है कि वाइस प्रेसिडेंट का जो ट्रिप था सिंगापुर से होते हुए उन्हें वियतनाम पहुंचना था। तो जब सिंगापुर में वो थी उस समय वहां पर उनके ट्रिप को डिले कर दिया गया, क्योंकि हनोई में, वियतनाम के कैपिटल हनोई में havana syndrome के होने की पॉसिबिलिटी पाई गई है। हालांकि इस पर अभी तक इन्वेस्टिगेशन चल रही है, ऑफिशियल्स इसमें कुछ भी खुलकर कहने को अभी तैयार नहीं है, लेकिन वहां के कुछ स्टाफ मेंबर्स में ये सिंड्रोम पाए गए हैं और इसी के कारण कि ये ना हो कि kamala harris पे भी havana syndrome का अटैक हो, तो इस चीज़ को रोकने के लिए, इस चीज़ से बचने के लिए उनके ट्रिप को थोड़ा डिले किया गया। और जब वहां पर ये चीज़ें कंफर्म हो गई कि ये पॉसिबल अभी फ़िलहाल नहीं है, इन्हें बचाया जा सकता है, या अगर अटैक था भी तो वो कंफर्मेशन अभी नहीं आई है, तो इसके चलते फिर उनके ट्रिप को कंटिन्यू किया गया है। तो havana syndrome है क्या? सबसे पहले havana syndrome को ऑब्जर्व किया गया था 2016 में हवाना में, जो कि Cuba की कैपिटल सिटी है। Cuba एक बोन ऑफ कंटेंशन बना हुआ था कोल्ड वार एरा में between Russia and United States. United State के कोस्ट से हवाना यानी कि Cuba की जो दूरी है वो जस्ट 91 किलोमीटर्स की है। और कोल्ड वार एरा में Russia का फुल सपोर्ट था Cuba को, क्योंकि Cuba को कम्युनिस्ट घोषित कर दिया था वहां के रूलर्स ने, फिदेल कास्त्रो ने। उसके बाद से वहां पर Russia के थ्रू उन्हें बहुत सारा सपोर्ट मिला। जब पॉसिबिलिटी ये बनी कि हो सकता है यूनाइटेड स्टेट्स Cuba पे अटैक कर दे, तो उस समय वहां पर मिसाइल क्राइसिस भी हो गई थी। Russia ने अपने मिसाइल्स वहां पर डिप्लॉय कर दिए थे और उस समय से जो रिलेशनशिप है Cuba के और यूनाइटेड स्टेट्स के वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेन्ड रहे हैं।
और धीरे धीरे बराक ओबामा के समय में थोड़ा सा इसे इम्प्रूव करने की कोशिश की गई थी। तो havana syndrome का एक्चुअली इशू क्या है? इसमें सबसे पहली चीज ये होती है कि लोग अपने आप को बीमार महसूस करने लगते हैं जब उन्हें एक अजीब तरह का साउंड सुनाई देता है, एक स्ट्रेंज साउंड सुनाई देता है और उसके बाद उन्हें बहुत सारी चीजों में ऑड फिजिकल सेंसेशन होते हैं। जैसे हम लोग देखते हैं कि कभी भी मेटल स्क्रैप होता है तो एक हाई पिच साउंड निकलता है और उसके कारण शरीर में एक सिहरन सी पैदा हो जाती है, कपकपी सी पैदा हो जाती है। ऐसा ही कुछ देखने को यहाँ पर मिल रहा था डिप्लोमेट्स में और एम्बेसी के स्टाफ्स में। ये सबसे पहले ऑब्जर्व किया गया 2016 में हवाना में। और इसके इमीडिएट सिम्टम्स क्या थे? सेंसेशन ऑफ पेन, यानी कि दर्द महसूस होना और बजिंग साउंड को महसूस करना। तो यहाँ पर लोगों को हेडेक, शरीर में दर्द, बहुत सारी चीजें होती थी। अगर ये पूरा देखा जाए तो नोजिया यहाँ पर, यानी कि जब भी हम लोग देखते हैं कि बीमार होते हैं तो जब वोमिट करने से पहले का जो हमारा सेंसेशन होता है, पेट में अजीब सी महसूस होती है, उसे नोजिया कहते हैं। उस तरह का इन्हें महसूस हो रहा था। सीवियर हेडेक, फटीग, यानी कि हमेशा थका थका महसूस कर रहे थे, डिजीनेस, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, दिमाग हिल रहा है पूरा, एकदम अजीब सी महसूस हो रही है। उसके बाद वहां पर इन्हें स्लीपिंग प्रॉब्लम हो रही थी, नींद नहीं आने की प्रॉब्लम हो रही थी। और उसके बाद हियरिंग लॉस भी हो रहा था। तो यहाँ पर क्लियर कट समझा जा सकता है कि जब यहाँ पर लोगों को सुनने में भी दिक्कत आने लगे तो यहाँ पर कोई साउंड से रिलेटेड ही सीक्रेट वेपन यूज किया जा रहा था। अब यहाँ पर देखते हैं कि और जो सबसे ज्यादा क्रॉनिक प्रॉब्लम थी, यानी कि जो मेजर प्रॉब्लम्स इस चीज से रिलेटेड थी, उसमें एक यहाँ पर था वेस्टिबुलर प्रोसेसिंग, यानी कि जो बॉडीली मूवमेंट है, जो मोटर मूवमेंट है, उसमें लोगों का कंट्रोल नहीं हो पा रहा था। हाथ पैर मूव कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, वो उसे अपने हिसाब से कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। तो ये एक बहुत ही बड़ा मेजर न्यूरोलॉजिकल इशू हो गया था। उसके बाद यहाँ पर कॉग्निटिव प्रॉब्लम हो रही थी, यानी कि लोगों को चीजें सोचने, समझने की, प्रोसेस करने की, इंफॉर्मेशन को, इसकी भी प्रॉब्लम हो रही थी। लोग उसमें भी कैपेबिलिटी अपनी लूज कर रहे थे। प्लस यहाँ पर इंसोमिया हो रहा था, यानी वही स्लीपिंग डिसऑर्डर हो रहा था, नींद नहीं आने की प्रॉब्लम हो रही थी और हेडेक था। ये चार मेजर क्रॉनिक प्रॉब्लम्स थे। उसके अलावा जो नोजिया, डिजीनेस, फटीग वगैरह जो थी सो तो थी। और कुछ केसेस में ऐसा भी पाया गया था कि ये प्रॉब्लम कंटिन्यू कर रहा था, आगे भी चलता ही जा रहा था। इवन जब वो लोगों को हवाना से हटाकर वापस यूनाइटेड स्टेट्स लाया गया तो उसके बाद भी वो लोग देख रहे थे कि उनकी जो प्रॉब्लम है वो कंटिन्यू कर रही है। उन पे जो इम्पैक्ट आया था डिफरेंट टाइप का उनके मेडिकल कंडीशंस में, वो नहीं इम्प्रूव हो रहा था और नॉर्मल वर्क और लाइफ फंक्शनिंग में उन्हें स्टिल प्रॉब्लम हो रही थी। वो लोग इस चीज को नॉर्मलाइज नहीं कर पा रहे थे, उनमें ये लंबे समय तक प्रॉब्लम चलता ही रहा। तो यहाँ पर नेशनल ACADEMY ऑफ साइंस ने जो इसमें रिसर्च की, जो अपनी स्टडी की यूनाइटेड स्टेट्स की, उनका क्या रिपोर्ट है? उनका कहना है कि यहाँ पर फोर पॉसिबिलिटीज हो सकते हैं, चार पॉसिबल कारण हो सकते हैं इन सब सिम्टम्स के, इस बीमारी के। सबसे पहला इन्होंने कहा कि किसी तरह का इन्फेक्शन हो सकता है। सेकंड थिंग इन्होंने कहा कि कुछ केमिकल्स यूज किए गए होंगे, हो सकता है अटैक वगैरह में, तो उसके कारण भी ये हो सकता है। उसके बाद फोर्थ थिंग इन्होंने कहा कि साइकोलॉजिकल फैक्टर हो सकता है कि लोग वर्क प्रेशर हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, घर से दूर रह रहे हैं, डिफरेंट कंट्री में हैं, वहाँ के कल्चर से वहाँ पे एसिमिलेट नहीं कर पा रहे हैं, वहाँ के लोगों से वो इंटरमिंगल नहीं हो पा रहे हैं, जिसके कारण कि वहाँ पर वो लोग लोनली फील कर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों के कारण उन्हें साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट हुआ होगा और उसके कारण ये प्रॉब्लम हो रहे हैं। फोर्थ थिंग इन्होंने कहा कि माइक्रोवेव एनर्जी से इन पे अटैक किया गया है या फिर किसी दूसरे तरह की माइक्रोवेव एनर्जी का इन पे इम्पैक्ट हुआ है। तो इसमें उन्होंने कहा कि मोस्ट प्लॉसिबल मैकेनिज्म, जो सबसे ज्यादा जिस चीज की संभावना है कि ये चीजें कैसे हुई, तो उसमें सबसे पहला इन्होंने और आखिरी यही कहा कि directed pulsed microwave radiation energy पे से इन पे अटैक किया गया है, यानी कि इन्हें क्लियर कट टारगेट किया गया है पल्सेटेड माइक्रोवेव एनर्जी के थ्रू। और ये इन्होंने कहा कि विक्टिम्स का जो एक्सपोजर है वो टारगेटेड है, यानी इन्हें स्पेसिफिकली टारगेट किया गया है, ना कि जो डिफरेंट तरह के मशीनरीज यूज होते हैं सर्विलांस वगैरह में, जैसे कंप्यूटर हो गया और टावर्स हो गए, रेडार्स हो गए, ये बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो कि सोर्स है माइक्रोवेव एनर्जी के, लेकिन इसके कारण इनका कहना है कि ऐसे इश्यूज नहीं आते हैं, ऐसा प्रॉब्लम इनके साथ नहीं हो सकता है, यानी कि इन्हें टारगेट किया गया है स्पेसिफिकली, वो भी एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी के माइक्रोवेव एनर्जी रेडिएशन से। लेकिन उसके साथ ही इन्होंने ये भी मेंशन कर दिया कि इसके सोर्स का हमें पता नहीं है कि किस तरह की जो वेपन है वो यूज की जा रही है, किस तरह की मशीनरी, किस तरह का मैकेनिज्म यूज किया जा रहा है इस अटैक को करने के लिए, ये वो लोग भी नहीं पकड़ पाए। अब यहाँ पर डिटेल्स जो है अटैक्स के, ये देखिए कि क्या है। सबसे पहला तो Cuba ने, जैसा कि हमने देखा 2016 में Cuba में सबसे पहले इसे देखा गया, तो यूनाइटेड स्टेट्स ने क्लियर कट Cuba के एम्बेसी को समन किया यूनाइटेड स्टेट्स में, और उन्होंने सीधे तौर पे कहा कि ऐसा ऐसा अटैक हो रहा है हमारे लोगों पे, हमारे स्टाफ्स पे, हमारे डिप्लोमेट्स पे, आप इसकी जांच करें और हमें ये बताएं कि ये क्यों हो रहा है, कहाँ से ओरिजिनेट हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो Cuba ने स्ट्रेट अवे इसे डिनाई कर दिया कि उन्हें इसे किसी भी बीमारी की या ऐसे किसी भी अटैक की कोई जानकारी नहीं है।
अब यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स के साथ पेंच फंस गया कि अब क्या करें भाई, ना उन्हें खुद कुछ इसकी जानकारी मिल पा रही है, Cuba स्ट्रेट अवे डिनाई कर रहा है। तो उसमें इन्होंने आगे जांच करनी शुरू की, तब पता चला कि ऐसे ही सिमिलर अटैक्स रिपोर्ट किए गए थे अमेरिकन डिप्लोमेट्स जो अदर कंट्रीज में सर्व कर रहे थे। उसमें से मेनली यहाँ पर देखें अगर तो जर्मनी थी, ऑस्ट्रिया थी, Russia थी, चाइना थी। तो यहाँ पर जर्मनी को छोड़कर देखिए बाकी के अधिकतर जो कंट्रीज हैं वो कम्युनिस्ट इन्फ्लुएंस में है, वो Russia से करीब हैं। तो इसी के कारण यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स ने ये चीज कंक्लूड की कि हो सकता है ये Russia का कोई सीक्रेट वेपन हो। और इन अटैक्स के अलावा दो पॉसिबल इंसिडेंट्स हुए वॉशिंगटन में इवन, और उसमें से एक इंसिडेंट तो व्हाइट हाउस के करीब हुआ। व्हाइट हाउस के स्टाफ्स को वहां पर इन्हीं सब सिम्टम्स के थ्रू गुजरते हुए देखा गया, ऐसे ही प्रॉब्लम्स के साथ फेस करते हुए देखा गया। तो ये चीजें यहाँ पर अब चिंता का विषय बन गई हैं यूनाइटेड स्टेट्स के लिए, क्योंकि अभी जो लेटेस्ट इंसिडेंट है वो हनोई वियतनाम का है, जहां पर कि यूनाइटेड स्टेट्स के वाइस प्रेसिडेंट का विजिट होना था। तो अब यहाँ पर कौन इन्वॉल्व है, सबसे बड़ा मुद्दा ये हो जाता है। तो यूनाइटेड स्टेट्स का ये स्पेकुलेशन है, उसके ये अनुमान है, उसका ये मानना है कि इसमें Russia का हाथ हो सकता है, लेकिन यहाँ पर कोई प्रॉपर एविडेंस नहीं है, यहाँ पर कोई प्रॉपर जानकारी नहीं है, वेपन तक का पता नहीं है, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, कौन सा मैकेनिज्म यूज हो रहा है, कैसे टारगेट किया जा रहा है, ये सारी चीजों का पता है ही नहीं। यहाँ पर ये भी देखा गया है कि जो लोग इससे अफेक्ट हुए हैं, जैसे कि मैं अभी यहाँ पर खड़ा हूँ, तो उन्हें क्लियर कट डायरेक्शन भी समझ में आता है कि इस तरफ से ये साउंड आ रही है और उन्हें उसी तरफ से ये इम्पैक्ट महसूस होता है और उनको हेडेक और नोजिया वगैरह की प्रॉब्लम शुरू होती है। तो ये क्लियर कट समझा जा रहा है कि ये टारगेटेड अटैक है, लेकिन Russia इसमें क्लियर कट डिनाई कर रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स 2016 के बाद से ही इस चीज में जांच पड़ताल कर रही है, लेकिन न तो वो अभी तक इस चीज में समझ पाए हैं कि कौन सा टेक्नोलॉजी यूज हो रहा है, कौन सी मशीनरी यूज हो रही है, कहाँ से ये इमिनेट हो रहा है, कितनी दूरी से इस पे अटैक हो रहा है, ये सारी चीजें अभी तक समझ नहीं पाई है। हालांकि अभी बाई पार्टीजन सपोर्ट, चाहे वो डेमोक्रेट्स हो चाहे वो रिपब्लिकन्स हो, इन दोनों ने ये चीज कहा है, दोनों के सांसदों ने ये चीज अपने संसद में ये उठाया है यूनाइटेड स्टेट्स के पार्लियामेंट में कि इसकी जांच होनी चाहिए और जो भी इसमें इन्वॉल्व है उससे अकाउंटेबल करना चाहिए और यहाँ पर इसकी जल्दी से जल्दी जांच हो, क्योंकि हमारे डिप्लोमेट्स इससे ज़्यादा बहुत अफेक्ट हो रहे हैं और यहाँ पर प्रेशर बढ़ता जा रहा है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर और इस पे जांच अभी तेज कर दी गई है, खास करके जब वाइस प्रेसिडेंट के साथ ही ऐसा इंसिडेंट होने की संभावना बनी तब। अब देखते हैं कि इसमें आगे क्या निकल कर आता है, जांच में कब तक जांच पूरी होती है, किस तरह की मशीनरी यूज हो रही है, ये भी एक जानने का विषय होगा, एक क्यूरियोसिटी का टॉपिक है। तो ये सारी चीज़ों को हम लोग देखते हैं। बाकी हमारे डिफरेंट कोर्सेज के लिए और बाकी जानकारी के लिए हमारे सोशल मीडिया चैनल पर हमें फॉलो करते रहें। हमारे वेबसाइट पर डिफरेंट कोर्सेज चल रहे हैं, उन्हें भी आप ज्वाइन करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी हम नई वीडियोस डालें तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। Thank you very much and have a nice day.